जय हिंद दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में देखेंगे बीएससी थर्ड ईयर एग्जामिनेशन मई 2023। चूँकि ये पेपर कंप्लीट हुआ है जून, मतलब आज जो है 12 जून 2023 को ये कंप्लीट हुआ है। तो देखेंगे किस प्रकार का यहाँ पर पेपर आया था, साथ पे आपको आंसर भी बताने वाले हैं, इसलिए वीडियो को आपको अंत तक देखना है। तो ये है केमिस्ट्री का फर्स्ट पेपर, physical chemistry का ये पेपर है। तो आईएमपी क्वेश्चन दिया था, उससे काफ़ी सारे प्रश्न यहाँ पर फंसे हैं और पेपर इजी भी आया था। सारे विकल्प के आंसर मैं बताऊँगा और विकल्प भी काफ़ी सरल सरल पूछे थे। तो देखेंगे हम, वीडियो पर आपको अंत तक बने रहना है। और आपको जो है केमिस्ट्री के और पेपर के आपको पीडीएफ चाहिए, ठीक है, परीक्षा सार के पीडीएफ वगैरह चाहिए तो आप आपको हमारे Teligram group mobilestudypoint पर मिल जाएगा पीडीएफ फ्री में, या तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, Teligram Group ज्वाइन कर लीजिए, पीडीएफ आपको परीक्षा सार की वहाँ पर मिल जाएगी, आप वहाँ से स्टडी कर सकते हैं अगर आपके पास मटेरियल नहीं है तो। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और आपके लिए जो है हम इतनी मेहनत मेहनत करते हैं तो प्लीज़ लाइक कर दिया करो वीडियो को और सब्सक्राइब कर दिया करो, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा मेहनत हमें भी लगती है भाई, तो लाइक सब्सक्राइब तो बनता ही है। और सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दिया करो ताकि मैं जब भी वीडियो डालूँ आप तक की पहुँच जाए। और raja Sankar Saha university Chhindwara की हर एक जानकारी आप तक की सबसे पहले पहुँचाता हूँ, इसलिए आप जो है इस चैनल को आप सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। और चलिए आंसर आपको बताते हैं। तो यहाँ पहला जो विकल्प पूछा था वो देखेंगे हम कौन सा विकल्प है भाई। हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत है, तो इसके राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए अगर आपने लगाया तो इसका ये करेक्ट आंसर है, ठीक है, ऑप्शन ए। अगर कोई भी आंसर में आपको डाउट है तो नीचे कमेंट करके बताइएगा, और आपके कितने विकल्प आ रहे हैं सही आ रहे हैं ये भी आपको कमेंट करके बताना है, और सभी को बताना है। एक दो लोग कमेंट करते हैं भाई तो उनका धन्यवाद है, बाकी सभी लोग कमेंट करें, ठीक है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। दूसरा यहाँ पर आ जाता है क्या, एच वी बराबर होता है, एच वी इज इक्वल, तो किसके बराबर होता है, इसके राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, दूसरा का ऑप्शन सी है। तीसरा यहाँ कौन सा संक्रमण सही है, इसके राइट आंसर की बात करें तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी अगर आपने लगाया तो ये बिल्कुल सही आंसर है तीसरे का बी, ठीक है। तो इस प्रकार तीनों के यहाँ पर मैंने बता दिया है, पहले का ए, दूसरे का दूसरे का सी और तीसरे का बी आएगा। और चलिए आगे विकल्प की बात करते हैं और देखेंगे किस प्रकार यहाँ पर जो आंसर है देखते हैं। द्विध्रुव आघूर्ण है, इसके राइट आंसर की यहाँ पर बात करें, अगर आपने वेक्टर राशि ऑप्शन ए, ठीक है, वेक्टर क्वांटिटी अगर आपने लगाया तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए ही सही है। कितने विकल्प सही आ रहे हैं सभी के सभी आपको कमेंट करके बताना है। और आईएमपी क्वेश्चन आपको Telegram group mobilestudypoint पर मिल जाएगा, जाकर देख लीजिए। Teligram Group लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया है, कॉन्टैक्ट नंबर भी हमने दे रखा है, आपके लिए इतनी सुविधा रखे हमने। रमन आवृत्ति है, Raman frequency is option D अगर आपने लगाया तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी कोई क्वेश्चन है तो आना, मैसेज करना, बाकी निपट लेंगे आगे कि भाई कहाँ गड़बड़ी है, देख लेंगे हम। तो ये सभी जो है विकल्प जो है एक एक अंक के यहाँ पर थे। इस प्रकार पांच पूछे गए थे, पांच अंक के विकल्प आपके ये थे। तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं खंड बाकी यहाँ पर बात करते हैं, ठीक है, सेक्शन बाकी। तो लघु उत्तरीय प्रश्न यहाँ पर आपके दिए हुए थे, यहाँ पर साढ़े सात अंक के यहाँ पर जो है प्रश्न उत्तर दिए हुए हैं लघु उत्तरीय प्रश्न। तो देखेंगे किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए थे, तो वीडियो को आपको अंत तक बने रहना है। दूसरा यहाँ आइंस्टीन फोटो इलेक्ट्रॉन प्रभाव समीकरण को समझाइए, ठीक है, आइंस्टाइन फोटो इलेक्ट्रॉनिक प्रभाव समीकरण को समझाइए। वेरी इंपॉर्टेंट टाइप का प्रश्न था जो कि आ भी गया। अथवा की बात करें तो यहाँ पर क्या है, पाई व पाई स्टार ऑर्बिटल की धारणा को समझाइए, ठीक है। और इसके यहाँ पर इकाई दूसरे की यहाँ पर बात करें तो बोर्न ओपेरान ओपेनहाइमर सन्निकटन को समझाइए। बोर्न क्या है, बोर्न ओपेनहाइमर सन्निकटन को समझाइए, ठीक है। और जो सेकंड पेपर है उसका जो raja Sankar Saha university Chhindwara का जो 2022 का पेपर है वो भी हमारे Teligram Group में मिल जाएगा, जाकर आप देख सकते हैं। इसके अथवा की बात करें तो घूर्णन ऊर्जा स्तरों के मध्य संक्रमण के लिए वर्ण नियम लिखिए। अगर आप एमएससी वगैरह करेंगे काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये, chemistry से अगर आप करेंगे तो। इसी प्रकार यहाँ पर इकाई तीसरे की यहाँ पर बात करें वोल्टर क्या वुडवर्ड एवं फाइजर नियम को समझाइए। इसके अथवा की यहाँ पर बात करें तो पूछा है क्या, वर्णोत्कर्षी विस्थापन एवं वर्ण वर्णस्कर्षी विस्थापन को समझाइए। क्योंकि सरल ही प्रश्न थे यहाँ पर। अब बात करें आगे, प्रकाश रासायनिक तुल्यांक तुल्यता का नियम लिखिए। इसके अथवा की बात करें क्वांटम दक्षता को समझाइए, क्वां-, क्वांटम एफिनिश क्या इफेंसी क्वांटम दक्षता को समझाइए। इकाई पाँच पे आ जाते हैं, क्या योगशील गुण तथा संगठनात्मक गुण को समझाइए। अथवा में जो पूछा था ध्रुव घूर्णता को समझाइए, ऑप्टिकल एक्टिविटी। ये जो है अगर आप एमएससी करेंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ऑप्टिकल एक्टिविटी।
chemistry से अगर आप करते हैं तो। सातवां यहाँ पर जो प्रश्न है, एक एक विमित संदूक में उपस्थित कण के लिए श्रोडिंगर समीकरण हल कीजिए। चूँकि मैंने ओल्ड पेपर अपलोड किया था, उससे कई सारे प्रश्न आपके फंसे हैं, तीन अंक का ये प्रश्न था। अब इसके अथवे की बात करें, क्वांटम यांत्रिकी के प्रमुख अभिग्रहिता ग्रहित देखिए मतलब लिखना है आपको। इकाई दूसरा से यहाँ पर जो पूछा था, विद्युत चुंबकीय विकिरण को समझाइए एवं तरंग दैर्ध्य तरंग संख्या तथा आवृत्ति को परिभाषित कीजिए। साढ़े तीन अंक का ये प्रश्न था आपका। आपको जो है सारे क्वेश्चन के आंसर आपको करके आना है। किस किस ने सारे क्वेश्चन के आंसर अटेंड करके आया है वो कमेंट करके बताइएगा। द्रव्य घूर्णता के ऊर्जा स्तर के लिए व्यंजक स्थापित कीजिए। अब नौवें नंबर का जो प्रश्न था, रमन स्पेक्ट्रा के अनुप्रयोग लिखिए, साढ़े तीन अंक का प्रश्न। और इसके अथवा में जो पूछा था, इलेक्ट्रॉनिक संक्रमण को समझाइए। चलिए अगले प्रश्न की ओर यहाँ पर बढ़ते हैं। काफ़ी सरल टाइप के प्रश्न थे, इसमें पास होना तो आपका आम बात है, आसानी से हो जाएंगे। दसवें नंबर का प्रश्न, जब जेबलांस्की आरेख को समझाइए। अथवे की यहाँ पर बात करें, साढ़े तीन अंक का ये प्रश्न है। अथवे में जो निम्नलिखित को समझाइए, आंतरिक परावर्तन और दूसरा है क्या, माध्य तंत्र क्रॉसिंग, ठीक है, माध्य तंत्र क्रॉसिंग। अब पांचवी इकाई की यहाँ पर बात करें तो पूछा है क्या, मोसोटी क्लासियस समीकरण को समझाइए। हर हर बार पूछा जाने वाला प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, साढ़े तीन अंक में यहाँ पर आपको पूछा है। अब यहाँ द्विध्रुव आघूर्ण मापन की कितनी विधियाँ हैं, किसी एक विधि को समझाइए। साढ़े तीन अंक का यहाँ पर ये जो प्रश्न पूछा था, ठीक है, बहुत ही सरल है। यहाँ पर आपका पेपर आया था, आपके कितने विकल्प सही आए नीचे कमेंट करके बताना है। Teligram Group को ज्वाइन कर लेना है। अगर आपको second paper botany, chemistry, zoology सभी के पीडीएफ आपको मिल जाएंगे, फाउंडेशन कोर्स सभी के आपको, इसलिए आप हमारा Teligram Group ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको मिल जाएंगे। Mobile study point Telegram group है, कॉन्टैक्ट नंबर भी डिस्क्रिप्शन में आपको दे रखा है। बाकी चैनल पहली बार आए तो आपको सब्सक्राइब कर लेना है, काफ़ी ज़्यादा हमें भी मेहनत लगती है। बाकी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, बाय।